असलाम अलेकुम विल्कम बैक टो मैं चैनल में आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं जो गयों का अदलिया होता है उसमें गुर्ड डालकर हम बहुत ही अच्छी लापसी बना कर तयार करेंगे बहुत ही सौफ्ट और दानेदार बन कर तयार है और आज हम इसे कुकर मे बना कर तयार करेंगे क्योंकि थोड़ा खुले बरतन में बनाएंगे तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है इसलिए हम कुकर में बनाएंगे और लापसी का परफेक्ट मेजरमेंट के साथ पानी कितना लेना है घी कितना डालना है गुर्ड कितना डालना है परफेक्ट मेजरम आदा कप हम इसके लिए गी लिए है और एक कप गुब लिए है अब हम इसमें एक बड़ा चमच घी डालेंगे जो हमने ड्राइफूट काटके रखे है उसको राज लेंगे काजू बदाम और पिस्ता कमने इस्तिमाल के हैं आप अपने चाइस से कोई भी ड्राइफूट यहा देख सकते हैं ड्राइफूट अच्छी से फ्राय हो चुके हैं उससे निकाल लिए है अब हम इसमें लापसी डालेंगे यह दलिया डालेंगे यह दलिया हमने यह तीन साइज का मार्केट में मिलता है इससे छोटी साइज एक आती है और यह एक साइज है और इससे बड़ी स साइज एकाती है मैंने मीडियम साइज का जो होता है वो दल्जय लिया है ऐसे लो फ्लेम पर ही हमें भूनने में ही ज्यादा टाइम चला जाता है आठ से दस मिनट तो अरांद से लगेंगे इसको भूनने के लिए आप देख सकते हैं यहां पर अच्छे से भून चुका है यह जितना भूनेंगे ना इसके बाद यह घी ना रिलीस करता रहेगा और कलर भी चेंज होएगा और बहुत अच्छे पुछबू आने लगेगी बहुत अच्छे से भून चुका है अब हमसे गरम पानी डालेंगे जिस कप से हमने लापसी नापी थी उसी कप से हमें तिन कप यहां पर पानी डालना है तो गरम पानी डालना है मृट पानी डालने समयवत ध्यान रखना पुरा वाप अपने हाथ पे आ जाती है मैं साड़े तीन कप पानी डालने के बाद हम इसे लो फिलेंप पर तीन सीटी आने देंगे कि निकिन सिटी है चुकिन करवु tentang मिक्स नह paran 스या की अच्छी हाँ अब देख सकते हैं फेशा." चिकन हरुएख लापसी बहुत हरु अच्छी शॉआफट हो चुकी हुआ को अब मिश भुर घृब 적 betting भुण मिक्सτιर्म अब देख सकते हैं यहां पर लाप्सी बहुत अच्छे से वह आफ्ट हो चुकी है फो हम इसमें गॉल डालेंगे गुर्फ को अच्छे से विक्स कर लेंगे और गॉल अच्छे से मेट होने तग Olokya तक है पकाएँगी हम आपने साथा प्रोसर्स्ट morzym करना है इस गूल डालने के लादी हो जये थोड़ा तरह थोड़ा पहला हम चुकन है इस देख सकते हैं पर देख सकते हैं।ी हम छुकल को में मिल्ट हो चुका है। बस हमें 2-3 म belly doctor । इंते हैं। आब देख सकते हैं यूडु अच्छे से पक चुपा है। अब इसमें जो फ्राई की वे ड्राइफुट हो डाल देंगे, उसी के साथ हम लाइची और जाइफल का को पीस लिया था उसको डाल देंगे, अभी चीजों का अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बच्छा हुआ जोगी है, वो भी हम इसमें डाल देंगे, अब देख सकते हैं, बहुत ही साफ्ट और बहुत ही खिला खिलाए बनकर तयार हो चुका है, बहुत ही टेस्टी बनकर तयार होता है, बहुत ही हिंदी है, फ्रेंड्स आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, अगर आपको मरी रिस्पी अच्छे लगी तो लाइक, शेयर, सब्स कमेट में जरूर बताना कैसी लगी हमारी रिस्पी, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, द्वाओं में हमें याद रखना, मिलते हैं आपसे नेक्स रिस्पी केसा, तब तक के लिए, अल्ला हाफीज